अलो फ्रेंड आज की वीडियो में हम सीखेंगे फोटो को कमप्रेस कैसे करते हैं यानि कि अगर आप भी चाहते हैं आपके पास कोई भी फोटो है जैसे 1MB, 2MB, 5MB जितना भी साइज है आप उसे रिडियूस करना जोआते हैं तो कैसे करेंगे देखिए हमें उस टाइम बहुत के भी का होना चाहिए तो उसको हम कैसे करेंगे सबसे पहले आपको गूगल ओपेन कर लेनी है आपको कोई भी सब्सक्राइब को डाउनलोड नहीं करना है इंस्टोर नहीं करना है आप step by step वीडियो को देखते रहे हैं आपको अच्छे से समझ आ जाएगा आपको गूगल पर सर्च करना है जेपीजी कॉंप्रेश बीज के भी ठीक है उसके बाद आपको यहां पर एक बेव साइट मिलेगा जो कि आप यहां पर सकेंड नमबर पर देख सकते हैं जेपीजी ऑप्टिमाइजर ठीक है आपको इस पर सिंपल क्लिक कर देनी है जैसे आप इस पर क्लिक करना है आप यहां से कर सकते हैं चलिए मैं यहां से कोई भी इमेज ले लेता हूं जैसे मैंने यहां पर इमेज ले लिया है अभी आप इसका साइज देख सकते हैं वान नाइन फोर सिक्स थिरी के भी है ठीक है तो अब करना कुछ नहीं आपको कॉंपरेश टूपीस के भी पर किलिक कर देनी है जैसे आप इस पर किलिक करेंगे उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करनी है और आपको नीचे आ जानी है अगर आप यहां पर नीचे देखे यानि कि 90% रिडियूस कर दिया गया तो सिंपल आपको यहां पर डाउन्डोड वाले बटन पर किलिक करके इसे डाउन्डोड कर लेनी है अब बात कर लेते हैं अगर आपको मैंवली साइज लेना है तो कैसे लेंगे अब भी मान के चलिए जो यह हमारा इमेज है वह नाइन Lewis वी करके आ रहा है तो आप यानिदे भी कर सकते हैं उसके नीचे अगर आप देखेंगे त् För àप और एफ्ट अइंट है यहाँ आप पर हीय chce और बर आयां से सेलेक्ट देनी है जो हमाराइज है आचुका है अभी इसका साइज है 1.56 मुझे क्या करना है 400 डीया है तो आपको ऐसे GP आ umas 200 लीधे digit यहां पर देख सकते हैं एक नंबर करके लिख क्या चुगा है जो भी इमेज का नाम है आप लिख क्या चुगा है अब यहां पर देखेंगे जो अभी इसका साइज है 1.56 MB से अभी 341.19 के भी हो चुगा है तो यहां पर देख सकते हैं 78% रिडियूस हो चुगा है तो सिंपल हम डाउंडोड वाले पर किलिक कर देंगे और हम इसे डाउंडोड कर लेंगे और यहां पर देख सकते हैं हमारा डाउंडोड सक्सेस्पूल हो चुका है तो अभी आपको समाझ आ चुका होगा कि कैसे कंप्रेस करते हैं किसी भी इमेज को तो चलिए फ्रेंड यह वीडियो आपको कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो यह वीडियो को लाइक करना और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब चरूर करना ताकि एसे ही वीडियो आपको हमें साम मिलती रहे हैं टेकनिकल से रिलेड़ेट ग्राफिक से वीडियो आपको हमेंसा मिलती रहें तो चले फिरेंट मिलते हैं एक ब्रेक के बाद नेक्स्ट वीडियो में